हेलो फ्रेंड्स, कैसे आप सब? आशा करता हूं आप सब अच्छे होंगे। आप सबने मेरी लास्ट वीडियो देखी होगी प्री वर्कआउट के ऊपर, जिसमें मैंने Full Review दिया है और साथ में अपना भी दिया था कि मेरे साथ क्या हुआ था। सो तब भी कमेंट्स आए थे कि भाई बता दो ये प्री वर्कआउट अच्छा है या ये अच्छा है। सो इस वीडियो में मैं वो टॉपिक भी कवर करने वाला हूँ और जिसने अभी तक मेरी लास्ट वीडियो नहीं देखी है सो जल्दी से जाकर लास्ट वीडियो देखे। चलिए शुरू करते हैं।
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
तो जैसा कि मैंने लास्ट वीडियो में भी बोला था कि कोई भी प्री वर्कआउट अच्छा नहीं है, मेरी अगर आप सलाह मानते हो तो कोई भी प्री वर्कआउट अच्छा नहीं है, कोई भी आप यूज मत करो। सो तब भी पूछ रहे कि भाई ये प्री वर्कआउट अच्छा है इसको मैं यूज कर लूँ, या ये प्री वर्कआउट अच्छा है इसको मैं यूज कर लूँ। सो मैं आपको बता दूं, अगर आप प्रोफेशनली खेलना चाहते हो या प्रोफेशनली खेल रहे हो तो आप प्री वर्कआउट यूज कर सकते हो, वो भी किसी की गाइडेंस के अंदर। कोई भी जाकर मार्केट से ऐसे ही कोई भी प्री वर्कआउट उठाकर ना लेके आए, क्योंकि हर प्री वर्कआउट अलग होता है और आपकी बॉडी अलग होती है। सबकी बॉडी अलग रिस्पॉन्स करती है, किसी की बॉडी को कुछ सूट करता है, किसी की बॉडी को कुछ सूट करता है और किसी की बॉडी को कुछ भी सूट नहीं करता है। सो सबकी बॉडी अलग रिस्पॉन्स करती है। तो बात करते हैं एक नया इंसिडेंस जो अभी मेरे करंट में हुआ है। सो उसमें हुआ क्या था, एक लड़की ने प्री वर्कआउट लिया था और लेने के कुछ ही देर बाद में वो बेहोश हो गई थी। सो उसके साथ क्या हुआ, उसकी बॉडी उसको झेल नहीं पाई और उसने लिया भी कितना था, सिर्फ हाफ स्कूप, आधा चम्मच उसने लिया था। सो ऐसा नहीं है कि आपकी बॉडी आधा चम्मच भी झेल नहीं पाएगी या फुल चम्मच झेल पाएगी। सो ऐसा कुछ नहीं है कि आपकी बॉडी ये प्री वर्कआउट झेल लेगी या ये प्री वर्कआउट झेल लेगी, सबकी बॉडी अलग रिस्पॉन्स करती है। उससे मैंने जब उसको होश आया तो पूछा भी था कि आपको क्या दिक्कत आई। उसने बोला कि मैंने बहुत सारे ब्रांड के प्री वर्कआउट यूज किए हुए हैं, तब भी उसके साथ ऐसा हुआ। वो बोल रही थी ऐसा मेरा साथ फर्स्ट टाइम हुआ है। सो ऐसा कुछ नहीं है कि आप लंबे टाइम से प्री वर्कआउट यूज कर रहे हो तो आपके साथ कुछ ऐसा नहीं होगा। सो ये किसी के साथ भी हो सकता है और कभी भी हो सकता है। खासकर क्या होता है, जो भी इंडियन ब्रांड प्री वर्कआउट है ना, उसमें होता क्या है, लेबलिंग कुछ होती है और अंदर माल कुछ होता है। आपको लेबलिंग में दिखेगा कुछ कि इसमें ये है, ये है, ये है, बट होगा उसमें कुछ और ही। सो मेरी ये सलाह है कि इंडियन प्री वर्कआउट तो कभी भी यूज ना करें। अगर आप यूज भी करते हो तो इंपोर्टेड यूज करो, इंडियन कभी यूज ना करो। अगर आप यूज करना चाहते हो तो अच्छे से डाइट लो, कम से कम आधे से एक घंटे पहले, ताकि वो आपको एनर्जी दे। और दूसरा जो आपका प्री वर्कआउट होता है ना, वो आपका माइंड होता है। जब तक आपका माइंड स्ट्रोंग नहीं होगा तो आपको कोई भी चीज मोटिवेट नहीं कर सकती, कोई भी चीज आपको पुश नहीं कर सकती। जब आपका माइंड स्ट्रोंग होगा तभी आपको कोई भी चीज हेल्प करेगी और उसको पुश करने में आपकी हेल्प करेगी।
सो दोबारा मैं यही कहूंगा कि कोई भी प्री वर्कआउट यूज मत करो। जिसके साथ हुआ है उसको पता होता है क्या क्या साइड इफेक्ट है। सो मेरे साथ बीता है जो मैंने आपको लास्ट वीडियो में भी शेयर किया था, और इस वीडियो में मैं प्रॉपर मना कर रहा हूं कि कोई भी प्री वर्कआउट आप ना ले, क्योंकि काफी लोगों का कमेंट आता है कि भाई इग्नाइटर प्री वर्कआउट कैसा है। सो इग्नाइटर प्री वर्कआउट सबसे बेकार प्री वर्कआउट है। ये मैं कंपनी की नहीं बोल रहा कि भाई कंपनी ऐसी है कैसी है, मुझे कंपनी का नहीं पता, जो मैंने अपने यूज किया है मैं उसके अकॉर्डिंग बता रहा हूं। बेकार प्री वर्कआउट है, कभी यूज ना करें। ओपन बोल रहा हूं, बेकार प्री वर्कआउट है, कभी यूज ना करें। और मानो तो कुछ भी प्री वर्कआउट यूज ना करो। चलिए, ये थी आज की पूरी वीडियो। मिलेंगे एक और नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ। जय हिंद, जय भारत।